नमस्कार साथियों, आप सभी को याद होगा कि जब पिछले वर्ष माध्यमिक शिक्षकों की निष्ठा ट्रेनिंग शुरू हुई थी तो मैंने आप सभी को सुझाव दिया था कि आप सभी ट्रेनिंग मॉड्यूल का प्रशिक्षण जरूर ले लें। मैंने आपको बताया था कि आने वाले समय में निष्ठा को मानव संपदा से जोड़ दिया जाएगा। इसके बाद हर एक शिक्षक ने कितना प्रशिक्षण लिया है, उसकी योग्यता, नवाचार, क्षमता का आकलन करना आसान हो जाएगा। मित्रों, अब मैं आपको बता दूं कि इस बाबत कार्य शुरू हो चुका है। सभी शिक्षकों की मानव संपदा डिटेल्स को दुरुस्त किया जा रहा है। साथ ही अब मानव संपदा पोर्टल को निष्ठा से जोड़ा जा रहा है। निष्ठा को मानव संपदा पोर्टल से जोड़ने के बाद शिक्षकों द्वारा सफलतापूर्वक पूरा किए गए निष्ठा के ट्रेनिंग मॉड्यूल मानव संपदा पर शो करने लगेगा। आप शिक्षकों के सर्विस बुक को ऑनलाइन किया जाएगा। अब मानव संपदा पर ही शिक्षकों के ई सर्विस बुक होंगे। शिक्षकों द्वारा किए गए सारे ऑफलाइन और ऑनलाइन ट्रेनिंग पूरी डिटेल्स अब मानव संपदा के ई सर्विस बुक में दर्शाई जाएगी। ऐसे शिक्षक जिन्होंने निष्ठा ट्रेनिंग कंप्लीट कर लिया है, सभी ट्रेनिंग की पूरी डिटेल्स उस शिक्षक की ई सर्विस बुक में दिखाई देगा। साथियों, बीते 23 नवंबर को माध्यमिक शिक्षा मंत्री और स्कूल शिक्षा महानिदेशक की उपस्थिति में एक राज्य स्तरीय बैठक हुई, जिसमें यह फैसला लिया गया कि माध्यमिक शिक्षकों और कर्मचारियों का पूरा डाटा ऑनलाइन कर दिया जाए। इसमें शिक्षकों की रिलीविंग से लेकर के ज्वाइनिंग तक की सभी डाटा फीड किए जाएंगे। साथ ही शिक्षकों कर्मचारियों के खिलाफ अब तक किए गए कार्यवाही का भी त्रुटि रहित डाटा फीडिंग का निर्देश दे दिया गया है। एक सबसे बड़ी खबर आज मैं आप सभी को देना चाहता हूं कि जनवरी 2023 से अब माध्यमिक शिक्षकों को अवकाश लेने के लिए मानव संपदा के जरिए ऑनलाइन आवेदन करने होंगे। सारी तैयारी अंतिम चरण में है। इसके लिए निर्देश दिए जा चुके हैं कि एडेड माध्यमिक विद्यालयों के प्रबंधकों और प्रधानाचार्यों का रजिस्ट्रेशन मानव संपदा पर कर लिया जाए। आकस्मिक अवकाश लेने के लिए प्रधानाचार्य को रिपोर्टिंग ऑफिसर बनाकर ऑनलाइन आवेदन करना होगा, जबकि मेडिकल अवकाश, प्रसूति अवकाश, child care leave, abortion leave और प्राइवेट अफेयर्स लीव जैसे अवकाश के लिए विद्यालय के प्रबंधक को रिपोर्टिंग ऑफिसर बनाकर ऑनलाइन आवेदन करना होगा। इसके लिए आप सभी को न सिर्फ अपना मानव संपदा आईडी की जानकारी रखनी होगी, बल्कि आपको अपने विद्यालय के प्रधानाचार्य और प्रबंधक की मानव संपदा आईडी की भी जानकारी रखनी पड़ेगी।
क्योंकि जब तक आप उनके मानव संपदा आईडी आपको नहीं पता होगा, आप उन्हें रिपोर्टिंग ऑफिसर नहीं बना पाएंगे, और जब तक आप रिपोर्टिंग ऑफिसर नहीं बना पाएंगे तब तक कोई भी अवकाश आप नहीं ले पाएंगे। ये थी आज की जानकारी जो मैंने आप सभी के साथ शेयर किया। ये वीडियो कैसा लगा आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। धन्यवाद।